Hello friends, kaise hain aap sabhi log? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे, खुश होंगे। मेरे चैनल पे आपका सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये सोयाबीन की वड़ियाँ। ये आप देख रहे हैं सोयाबीन, ये सेहत से भरपूर होती है। जो लोग हाई कैलोरी खाना पसंद करते हैं या वेट गेन करना चाहते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देने वाली है। तो मैंने इसको क्या है, सोक कर लिया था पानी में आधा घंटे के लिए, थोड़ा सा गुनगुने पानी में डाला था इसको मैंने। तो इस तरीके से ये हो गई है तैयार। आप चाहे तो इसको ये ड्राई रोस्ट करके भी खा सकते हैं। एक चम्मच ऑयल डालिए, देसी घी डालिए, हल्का सा नमक इसमें स्प्रिंकल कीजिए, काली मिर्च, और आप इसको इस तरीके से भी खा सकते हैं जो लोग वेट गेन करना चाहते हैं, या आप बॉइल्ड भी खा सकते हैं। बॉइल्ड के तो बहुत ही बेनिफिट हैं। तो बेनिफिट इसके क्या क्या हैं वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। और लेकिन अभी जो मैंने ये बनाई है ये सोयाबीन की सब्ज़ी, इसको मैं बताना चाह रही हूँ कि मैंने कैसे तैयार की है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। ये मॉर्निंग में जब मेरे पास कुछ नहीं होता बनाने के लिए और झटपट से भी मुझे कुछ तैयार करना होता है तो मैं ये सोयाबीन की वड़ियाँ बनाती हूँ। और मेरा वीक में एक बार ये ज़रूर बनती है मेरे घर में, क्योंकि ये हेल्थ से भरपूर है। तो इसके हेल्थ बेनिफिट मैं आगे बताऊँगी आपको, तो आप लोग बने रहिए मेरी वीडियो पे। और देखिए कितने कम ऑयल में मैंने इसको तैयार किया है। तो चलते हैं किचन की तरफ। तो ये देखिए मैंने ले लिया है अनियन, जिंजर गार्लिक और ये है सोयाबीन। लगभग सौ सौ ग्राम सोयाबीन को मैंने अच्छे से भिगो दिया था गुनगुने पानी में, और आधा घंटे भीगने के बाद में ये देखिए इस तरीके से हो गई है, इतनी सॉफ्ट हो गई एकदम से। इसका हम सारा पानी निकाल लेंगे। सारा पानी निकालने के बाद में अब हम क्या करते हैं, इसको रखते हैं साइड में। पहले हम मसाले की तैयारी करते हैं। मैंने ले लिया है दही, तकरीबन 100 ग्राम के आसपास दही है, आधा कटोरी समझ लीजिए। और इसमें मैं ये ड्राई जो स्पाइसेस हैं सारे ये इसके अंदर ऐड कर दूंगी, जिससे कि आगे मैं बताऊंगी इसके क्या बेनिफिट हैं। वैसे मैं हर वीडियो में बताती हूँ आपको ये बात, लेकिन जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं उनके लिए मैं ज़रूर बताना चाहूँगी फिर से। ये मैंने हाफ़ टी स्पून ले लिया है red chilli powder, half teaspoon लिया है, हाफ़ टी स्पून से कम है ये टर्मरिक पाउडर। और उसके बाद में ये कोरिएंडर पाउडर है, ये थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, कोरिएंडर पाउडर इसमें ज़्यादा जाता है। मैं इसमें एक टीस्पून कोरिएंडर पाउडर ले लेती हूँ भर के। और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसमें मुझे अभी नमक नहीं डालना बिल्कुल भी, इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप चाहें तो इसमें देगी मिर्च जो है वो ऐड कर सकते हैं, बट मैंने नहीं किया इसमें ऐड, क्योंकि मॉर्निंग के समय में इतना टाइम नहीं होता सब चीज़ों के लिए, तो बस झटपट से बनने वाली सब्ज़ी है जो मैं बताने जा रही हूँ।
और ये देखिए मैंने ऑनियन को चॉप कर लिया है, बारीक चॉप। इतना मॉर्निंग का मैं बता रही हूँ ना शेड्यूल, तो उस टाइम इतना बिजी होता है ना कि बस झटपट से बनने वाली सब्जी होनी चाहिए और सब कुछ हमारे हाथ के आसपास होना चाहिए सामान। अब मिक्सर ग्राइंडर उठाया जाए, मिक्स किया जाए तो वो बहुत टाइम लगता है। और देखिए बहुत छोटा सा ही मैंने इसमें एक टमाटर डाला है क्योंकि मैं इसमें दही ऐड कर रही हूँ इसलिए। अब हमने पैन ले लिया है, पैन में मैंने क्यूमिन सीड यानी कि जीरा ऐड कर दिया है। ऑयल डालने के बाद ऑयल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए, उसके बाद ही हमें डालना है। और ये ऑनियन हमने इसमें डाल के इसको कुक करना है। एकदम से रेड नहीं इसको कुक करना, मतलब लाल लाल नहीं करना, अच्छे से बस इसका गुलाबी गुलाबी सा इसके अंदर आ जाए कलर। फ्रेंड्स आप लोग मेरी वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कीजिएगा, कोई चीज़ मिस नहीं होनी चाहिए, कोई टिप्स मिस नहीं होना चाहिए। और प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और हाँ जी, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे कि मेरी आगे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके, आप उसको मिस ना करें। तो देखिए मैंने इसमें अब इसमें ऐड किया है मैंने half teaspoon ginger garlic paste जो कि मैंने तैयार किया था, और जो वो मैंने टोमेटो था वो मैंने इसको बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद जो मैंने दही वाला पेस्ट बनाया था उसको मैंने ऐड किया। और इस समय पे मैंने, ये है इंपॉर्टेंट टिप्स, इस समय पे मैंने गैस का फ्लेम ये दही वाला पेस्ट डालने से पहले एकदम स्लो कर लिया है। आपको इसमें नज़र भी आ रहा है कुकिंग में। और क्योंकि इससे क्या होता है कि दही के फटने का डर होता है, अगर हम तेज़ आंच पे करते हैं तो दही फट जाता है। दूसरी बात, उसको लगातार हमें चलाते रहना है लगातार। और ये ही इसका पानी है, मैंने इसको अच्छे से थोड़ा सा पानी लेके इसमें ऐड कर दिया पानी भी। और अब हमें चलाते रहना है। और हाँ जी, इस चीज़ का ध्यान दिया कि मैंने इसमें सॉल्ट नहीं डाला था, आपको भी नहीं डालना है सॉल्ट, आपको बाद में ऐड करना है। अब हम क्या करेंगे, जब ये हमारा मसाला भुनने लगेगा, ऑयल थोड़ा सेपरेट से होने लग जाएगा, तब तक हम इसका इंतज़ार करते हैं। और दूसरे चूल्हे पे मैंने ये फ्राइंग पैन रख दिया है। ये जो मैंने सोयाबीन की वड़ियाँ भिगो के रखी थी, इसको मैं शैलो फ्राई कर लेती हूँ। डीप फ्राई नहीं करना है इसको, हमें हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता ज़्यादा डीप फ्राई, तो ये शैलो फ्राई मैंने कर लिया क्योंकि हम लोग अब ये चीज़ें तो बनाते रहते हैं, तो थोड़े ही तेल में बनाएं तो अच्छा है। थोड़ा सा मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया है जिससे कि इसके अंदर नमक अच्छे से चला जाए। और देखिए मैंने गैस का फ्लेम यहाँ पर भी स्लो कर दिया है। ये भी एक टिप्स है आपके लिए कि क्योंकि अगर आप ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको करेंगे तो ये अंदर तक से नहीं सिकेंगे और इसका जो पानी है इसके अंदर वो नहीं होगा और ये ऊपर से जलने शुरू हो जाएंगे। तो वो चीज़ हमें नहीं करनी, हमें सिर्फ इसको गोल्डन गोल्डन सा कलर देना है और उसका पानी सोखना है। अब ये देखिए आ जाते हैं मसाले की तरफ। देखा आपने कितना प्यारा सा कलर आया है इसमें, और हमारा मसाला इससे पता चलता है कि अच्छे से ये कुक हो चुका है। अब इसमें मैंने सॉल्ट ऐड किया है, ध्यान से देखा आपने, आप जितना सॉल्ट खाना चाहें उसके हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। सॉल्ट आपको बाद में ही ऐड करना है। और उसके बाद में मैंने ये सोयाबीन की वड़ियाँ यहाँ पर ऐड कर दी हैं।
Soyabean की वड़ियाँ को टेस्टी बनाने के लिए और ज़्यादा क्रंची बनाने के लिए हमें एक टिप्स मैं बता रही हूँ यहाँ पर। ये क्या है, इस टाइम पे जब हमने सोयाबीन की वड़ी डाली है ना, इस टाइम पे आपको गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है और इसको बस कम से कम आप तकरीबन तीन से चार मिनट तक ऐसे ही चलाते रहिए। मसाला इसके अंदर अंदर तक चला जाएगा और थोड़ा सा क्रंच इसमें आ जाएगा। ये टिप्स बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि ये चीज़ मैंने भी बहुत समय में जानी थी। उसके बाद ही आपने पानी ऑयल ये करना है। इसके अंदर मैंने ना गर्म पानी डाला है, दूसरे चूल्हे पे मैंने पानी को गर्म करने रखा था। इसका क्या फ़ायदा होता है कि देखिए मैंने दो तीन चीज़ें आपको दिखाई कि एक चूल्हे पे मैं मसाला पका रही हूँ, दूसरे चूल्हे पे मैंने सोयाबीन करा, फिर मैंने सोयाबीन को साइड में रख के जब वो हो गया फिर मैंने गर्म पानी करा। इससे क्या होता है, हमारे टाइम की बचत होती है। मॉर्निंग टाइम में हम कोई चीज़ बना रहे हैं, खाना बना रहे हैं, बच्चों को भी स्कूल जाना है और आपको पता है हस्बैंड को भी ऑफिस जाना है, तो क्या करना है हमें, हमें टाइम को बचा के चलना है, तो हमें इसी तरीके से काम करना होता है। तो ये देखिए अब हम थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसको हमने कुक किया जिससे कि मसाले अंदर तक चले जाएं। उसके बाद हमने और पानी ऐड किया। आपको जितने पानी की रिक्वायरमेंट है आप उतना ऐड कीजिए इसमें। कुछ लोग क्या करते हैं कि बहुत थोड़ा सा आधा कप पानी डाल के बस उसको कुक करते हैं और उसको ड्राई ड्राई सा सर्व करते हैं। सबका अलग अलग अंदाज़ होता है खाने का, बट मेरे घर में ड्राई सब्जियां थोड़ा कम खाई जाती हैं। वैसे मॉर्निंग में लंच में पैक करने के लिए ड्राई सब्जी चलती है, लेकिन बट क्या होता है कि मेरे घर में कम खाते हैं। तो ये देखिए सोयाबीन हमारे घर में सब इसी तरीके से खाते हैं। सोयाबीन लगभग ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर और चीज़ें ऐड करते हैं जो कि इसके फ्लेवर को, टेस्ट को बढ़ाएगी। जैसे ये मैंने स्लाइसिस किया है, देखिए ग्रीन चिली, ग्रीन चिली को मैंने इसमें ऐड किया। इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत टेस्टी लगती है। जो लोग खाना पसंद करते हैं हरी मिर्चें, और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं। ये मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड की है, रोस्टेड कसूरी मेथी थी वो मैंने ऐड कर दी है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्लेवर के लिए आधे से भी कम चम्मच गरम मसाला। ठीक है, अब इन सबको ऐड करने के बाद में हम इसको ढक देंगे तकरीबन दो से चार मिनट के लिए। फिर देखते हैं इसका कलर कैसा आता है। हमेशा आप याद रखिए, कसूरी मेथी और गरम मसाला डालने के बाद में आपको उसके बाद कुक नहीं करना है, बस ढक के रख देना है थोड़ी देर छोड़ के, जिससे कि सारा इसमें कलर और स्मोक और इसका वो फ्लेवर आ जाए। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है, इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनी है ना मेरी ये, और इतने कम समय में। ये तो मैं आपको बना के दिखा रही हूँ तो बता रही हूँ, तो इसलिए टाइम ज़्यादा नज़र आ रहा है, वरना ये पाँच मिनट में बनने वाली सब्ज़ी है। मैंने इसको बाउल में ट्रांसफ़र किया और उसके बाद में आपने जिस भी चीज़ से इसको डेकोरेट करना है, जैसे कि धनिया पत्ती वगैरह एक्चुअली मेरे पास नहीं थी तो मैंने नहीं डाला, तो आप इसको कर सकते हो। और आप इसको पूरी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, राइस के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगने वाली ये सोयाबीन की सब्ज़ी होती है। आप इसको फेस्टिवल में भी बना सकते हैं। पूरियाँ बनाते हैं तो हम लोग कुछ भी पनीर वगैरह की सब्ज़ी रखते हैं, साइड में ये सब्ज़ी भी रखिए, थोड़ा सा ऑयल कम, सॉरी, थोड़ा सा पानी कम रखिए, फिर देखिए कितना अच्छा आपका खाना तैयार होता है, कितनी अच्छी थाली आपकी बनके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको मेरी ये वीडियो और ये recipe, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर। आपके जो कमेंट्स आते हैं मैं उनको पढ़ती हूँ, आपको उसका रिप्लाई भी करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बाय फ्रेंड्स, टेक केयर, बने रहिए मेरे साथ।